क्लास टेंथ के प्यारे विद्यार्थी ध्यान दें, आज के इस वीडियो में हम क्लास टेंथ सोशल साइंस से क्वेश्चन लिया हुआ कि भारत में उगाई जाने वाली मुख्य रेशेदार फसलों कौन कौन सी है। क्लियर है? यहाँ से दो नंबर का एक प्रश्न आपका पूछा जाएगा, छोटा सा क्वेश्चन है। क्लियर है कि छोटे छोटे क्वेश्चन आपको दो नंबर में पूछे जाएंगे। क्लियर है? तो देखिएगा, भारत में उगाई जाने वाली मुख्य रेशेदार फसलें चार हैं। क्लियर है? मुख्य है, ऐसे तो बहुत सारी है, पर मुख्य पूछा ना आपसे, यहाँ पर देखिएगा मुख्य पूछा मतलब जो मेन मेन है। क्लियर है? तो आप देखोगे तो कपास, जूट और सन और प्राकृतिक रेशम। क्लियर है? तो मैंने फर्स्ट लाइन क्या बताई थी आपको, क्या है कि भारत में उगाई जाने वाली मुख्य रेशेदार फसलें निम्न है। नंबर एक कपास, जूट, सन और प्राकृतिक रेशम। क्लियर है? जिसमें से कपास, जूट, सन तीनों मृदा फसल उगाने से प्राप्त होती। मतलब जो कपास है वो भी कहाँ पर मिट्टी, मतलब कपास, जूट भी कहाँ पर आपकी मृदा मतलब मिट्टी में, सन भी आपकी मिट्टी में उगाई जाती है। मतलब ये तीनों जो फसलें हैं, क्लियर है, ये कहाँ पर उगाई जाती है, ये मृदा में उगाई जाती है। परंतु जो हमारा रेशम के जो रेशम है और रेशम के कीड़े के कोकुन से प्राप्त होता है। मतलब क्यों है, क्या है, रेशम के कीड़े से कोकुन प्राप्त होता है। ये कहाँ पर होता है, शहद के पेड़ की हरी पत्ती पर पलता है। कहाँ, सहतूत के, सहतूत के पेड़, जो भी सहतूत का पेड़ रहेगा उसकी जो पत्ती रहेगी हरी, उस पर क्या है, ये पलता है। कौन सा, रेशम वाला। क्लियर है? तो मुख्य रूप से चार है, कौन कौन सी, कपास, जूट, सन और प्राकृतिक रेशम। जिसमें से कपास, जूट और सन क्या है, मृदा में उगाई जाती है। और एक जो बची हुई क्या है, रेशम, वो कहाँ पर उगाई जाती है, तो रेशम के कीड़े के कोकुन से, क्या है, रेशम के कीड़े के कोकुन से प्राप्त होता है। जो रेशम है उसके कीड़े के कोकुन से प्राप्त होता है, जो सहतूत के पेड़ की हरी पत्ती पर पलता है। क्लियर है? तो दो नंबर में इतने ही क्वेश्चन पूछा जाएगा, ज़्यादा आपको डिटेल में जानकारी नहीं पूछी जाएगी क्योंकि दो नंबर में इतना छोटा क्वेश्चन पूछा जाता है। क्लियर है? तो यहाँ से बढ़िया से ये कृषि चैप्टर चार अध्याय आपका है, तो अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। मिलते हैं इसके अगले वीडियो में, आज के लिए इतना ही। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ नोटिफिकेशन ऑन करते चलिएगा। मिलते हैं इसके नेक्स्ट वीडियो में। वंदे मातरम।